कौन है जिसमें कमी नहीं होती? आसमान के पास भी तो ज़मीन नहीं होती। नमस्कार, मैं हूं Aashna and welcome back to my channel. आज की इस वीडियो का मुद्दा है tips regarding CUET PG 2024। मैं इस टॉपिक पर वीडियो इसीलिए बना रही हूँ बिकॉज लास्ट ईयर ये पेपर मैंने भी निकाला था and today I am in Shri Ram college of commerce. तो मुझे पता है कि वो दो तीन क्वेश्चन क्या होंगे जिन जो तुम्हें परेशान कर रहे होंगे and I am curtailing my point of view to three major tips जिन पे आपको कॉन्सेंट्रेट करना ही होगा। इससे ज़्यादा शॉर्ट तो क्या ही करूँ, अब एंड तक बने रहना है या बीच में चले जाना है, that's definitely your call. So without wasting any more time let's reveal the very first step which is concentrate on paper pattern. देखो, इस बार के CUET PG में पिछली बार के CUET PG paper pattern से काफ़ी ज़्यादा चेंजेस हुए हैं। Make sure you are preparing for the right one. उसके लिए you need to be well versed with your paper pattern. अब देखो, पी वाई क्यूज़ तुम देखो but according to the latest pattern which is 75 questions in total. पिछली बार ना 100 क्वेश्चंस थे, 75 from your subject domain and 25 questions from your general knowledge domain. इस बार तुम्हारा जनरल नॉलेज डोमेन हटा दिया है, that means you need to attempt the paper for 75 questions in total. अब कितने मार्क्स के लिए है? So you have 75 questions for 4 marks each, that means तुम्हारे हाथ में 300 मार्क्स हैं, जिसमें से for every wrong answer there is a penalty of 1 mark. तो रिस्क लो तो अपने कंफर्ट के हिसाब से नहीं, अपने सेफ मार्जिन के हिसाब से लेना। नेक्स्ट क्वेश्चन जो दिमाग में आता है इट इज़, 10 दिन है मेरे पास, कुछ नहीं पढ़ा है मैंने, कोचिंग लूँ तो हो जाएगा क्या? एंड ओ नो। देखो, जो तुम्हारा CUET PG का सिलेबस है ना, it is aligned with your undergrad syllabus. That means you just need to brush up your already learned concepts. फिर दूसरा फैक्टर ये भी है कि तुम्हारी एबिलिटी पे डिपेंड करता है कि तुम कितनी जल्दी चीज़ों को समझ पाते हो। तुम्हें एक बार पढ़ना पड़ता है, दो बार पढ़ना पड़ता है या चार बार पढ़ना पड़ता है, और बाकी तुमने अंडरग्रैड में कैसे पढ़ाई की है, that is also one factor. तो अब तुम्हारे पास 10 दिन है, अभी कोचिंग लोगे तो सेल्फ स्टडी कब करोगे? ट्रस्ट मी और नॉट, बट दूसरे के बनाए नोट से उतना फ़ायदा नहीं होता है जितना फ़ायदा खुद के नोट से होता है। तो अब स्टडी स्मार्टली, जितना हो सके उतने एम सी क्यूज़ करो, सिलेबस से टॉपिक उठाओ, कॉन्सेप्ट समझो और एम सी क्यूज़ लगाओ, क्योंकि तुम्हारा पेपर ऑब्जेक्टिव है, डिस्क्रिप्टिव नहीं। तो टाइम और पैसे बचाओ, बाकी तो तुम समझदार हो ही, अपने डिसीजन अपने हिसाब से लो और अपनी बुद्धि का इस्तेमाल करके पढ़ो। मैम सिर्फ 10 दिन है, एक पेपर की तैयारी ढंग से हुई नहीं है, दूसरा पेपर देना रहने दे क्या? अरे अपनी हार खुद ही क्यों डिसाइड कर रहे हो? ट्रस्ट मी, तुम्हारे जैसा ही हाल उन लाखों बच्चों का है जो ये पेपर देने वाले हैं। ज़रूरी नहीं कि तुम्हें हर एक चीज़ पता हो, ज़रूरी नहीं कि तुम हर एक चीज़ पढ़ो। एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से जो इम्पोर्टेंट है उन कॉन्सेप्ट को समझोगे ना, that's gonna cost you less time and it would be productive.
तो set your priorities right and opportunity cost के बारे में तो पढ़ा है ना तुमने, तो करो ना एक्सप्लोर अपने नेक्स्ट बेस्ट ऑल्टरनेटिव को। अच्छा चलो बैकअप ना सही, be the mighty chooser with options on your side. दस दिन में भी ना बहुत कुछ पॉसिबल है। पढ़ लोगे ना तो चांस है कि क्रैक कर लोगे, बट नहीं पढ़ोगे ना तो हंड्रेड परसेंट गारंटी है कि पेपर नहीं निकलेगा। तो पढ़ लो, कॉन्सेप्ट्स को रिवाइज़ करो, खाते पीते रहो एंड नींद भी लो, क्योंकि हेल्थ भी इंपॉर्टेंट है। तुम्हारी हेल्थ तुम्हारे वेट से नहीं, तुम्हारी एक्टिवनेस, तुम्हारी हैप्पीनेस, इन सबसे भी नापी जाती है। जस्ट बिकॉज तुम ठीक ठाक दिख रहे हो उसका मतलब ये नहीं कि तुम हेल्दी हो। कई बार इंसान हेल्दी होके भी अनहेल्दी होता है। तो you never know what actually is going inside, right? तो रूटीन सही रखो एंड uh, बाकी तो all the best, let's see it.